ये देखिए, ये बहुत ही खिले खिले बने हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं शेज़वान फ्राइड राइस। यह हम बचे हुए चावल से बनाएंगे। जब भी हम चावल बनाते हैं अक्सर थोड़े बहुत चावल बच ही जाते हैं, पर पुराने होने की वजह से फ्रेश जैसा उसमें टेस्ट नहीं आता, तो हम सोच में पड़ जाते हैं कि इसका क्या बनाया जाए। तो इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन के लिए आज मैं लेकर आई हूँ एक ऐसी रेसिपी जो सभी को बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आप इसे फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे पेज को फॉलो करें। तो आप चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं शेज़वान फ्राइड राइस बनाना। शेज़वान राइस बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बॉल बचा हुआ राइस लिया है। आप चाहें तो फ्रेश राइस भी यूज कर सकते हैं। तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ और इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। ये कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दिया है और इसमें एक टेबल स्पून ऑयल डाला है। ऑयल गर्म हो गया है। अब मैं इसमें सबसे पहले डालूंगी जीरा। ये हाफ टी स्पून मैंने जीरा लिया है। इसको थोड़ा सा तेल में चलाएंगे। अब मैं इसमें डालूंगी प्याज। ये मैंने एक लंबा कटा हुआ प्याज लिया है। प्याज को हम थोड़ा सा भुनेंगे, इसको हमें गलाना नहीं है, हल्का सा भुनना है, बस इसका कच्चापन चला जाए। ये प्याज थोड़ा थोड़ा भुन गया है। अब मैं इसमें डालूंगी शिमला मिर्ची। ये मैंने एक शिमला मिर्ची ली है और इसको लंबा लंबा कट कर लिया है। इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे और थोड़ा सा हम भुनने देंगे। ये थोड़ा सा भुन गया है, इसे हमें पकाना नहीं है, हल्का सा ही बस भुनना है। अब मैं इसमें डालूंगी वन फोर्थ कप जितना स्वीट कॉर्न और साथ में ही इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप हरे मटर। ये मैंने फ्रोजन मटर लिए हैं, आप चाहें तो फ्रेश मटर भी यूज कर सकते हैं। इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा हम इसको भुनने देंगे। ये सभी थोड़ा थोड़ा भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे ये पिज्जा सॉस है, ये मैंने टू टीस्पून लिया है। साथ में डालेंगे टमाटो केचप, ये भी हम दो टीस्पून डालेंगे। ग्रीन चिली सॉस, ये भी मैं एक टीस्पून डालूंगी। और ये साथ में जाएगी सोया सॉस, ये भी एक टीस्पून मैंने लिया है। इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ में हम डालेंगे नमक स्वादानुसार। नमक थोड़ा सा हमें संभल के डालना होगा क्योंकि सभी सॉस में नमक होता है। साथ में मैं डालूंगी थोड़ी सी लाल मिर्ची, ये भी आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा क्योंकि हमने ग्रीन चिली सॉस का भी यूज किया है। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये सभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे चावल।
अब इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये सभी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको बॉल में निकाल लेंगे। इनको मैंने बॉल में निकाल लिया है। ये देखिए, बहुत ही खिले खिले बने हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी हैं। आप इसमें सीजन के अकॉर्डिंग कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं, जैसे गोभी, गाजर या जो भी आपकी पसंदीदा सब्जी हो। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आप इसे फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.